I am Rahul Jaiswal, faculty member of English at Mission Institute. आइए शुरुआत करते हैं। आज की क्लास बहुत ही धमाकेदार होने जा रही है। हम वर्ब के कुछ अच्छे क्वेश्चंस लेके आए हैं, ओके, और जो ये सारे क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम में कहीं ना कहीं आए हुए हैं या जिनको एग्जाम में आने की पूरी संभावना है, तो क्लासेस को मिस मत करिए, पूरी क्लास देखिएगा। और हाँ, हम अपनी तरफ से आपको पूरा समझाने का प्रयास करेंगे। अगर आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो आइए बिना किसी एड ब्रेक के, बिना अपने टाइम को लूज किए लूज किए हुए आइए अपने पॉइंट पे आते हैं। आज का रहा ये पहला क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन के स्क्रीन पे आपके सामने है, राइट। ये रहा आपका पहला क्वेश्चन। क्या लिखा हुआ है? सेंटेंस इंप्रूवमेंट का क्वेश्चन है और सारे क्वेश्चंस आपके वर्ब से जुड़े हुए हैं और वर्ब आपको अच्छे से पढ़ाया गया है। वर्ब क्या होता है, फाइनाइट वर्ब क्या होता है, नॉन फाइनाइट वर्ब क्या होता है, राइट, सारी चीजें आपको अच्छे से समझाई गई हैं। आइए पहला क्वेश्चन में हम क्या करते हैं, देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है। He usually wears a coat but he is not wearing it today as it is not cold. Okay, आइए समझते हैं क्या लिखा हुआ है। He usually wears a coat, वो सामान्यतः क्या पहनता है? वो सामान्यतः कोट पहनता है। ओके, चीजों को आप देखते चलिए। अगर आपको ऐसे देखो, समझिए, चार ऑप्शंस आपके पास हैं, एक क्वेश्चन दिया हुआ है, उसके चार ऑप्शंस आपके पास हैं। अगर आपको ऐसा लगता है कि सेंटेंस में कोई करेक्शन की रिक्वायरमेंट नहीं है, जो सेंटेंस लिखा हुआ है बिल्कुल सही है, तो आपका ऑप्शन हो जाएगा नो इंप्रूवमेंट। अगर आपको ऐसा लगता है कि ए पार्ट में दिक्कत है, बी पार्ट में दिक्कत है या सी पार्ट में दिक्कत है, तो वही आपका आंसर हो जाएगा। आइए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। तो आइए क्वेश्चन को पढ़ते हैं पहले। He usually wears a coat but he is not wearing it today. Okay, वो सामान्यतः एक कोट पहनता है लेकिन आज वो नहीं पहना है। ओके, जैसा कि आज बहुत ठंडी नहीं है, तो यहाँ क्या हो जाएगा? हैज नॉट वियरिंग। एक देखो सिंपल सा, जो नहीं हो सकता उसे आप काट दीजिए, जो नहीं हो सकता उसको आप काट दीजिए। देखिए अगर मैं इसकी बात करूं तो हैज नॉट, हैज नॉट के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, तो ये तो नहीं हो सकता, राइट। अब बी पे आ जाइए, has not been worn, passive voice में सेंटेंस बनेगा नहीं क्योंकि सामने ही आपका डूअर लिखा हुआ है, तो बी भी गलत हो जाएगा, राइट। सी में क्या है, डज नॉट वियर, ये भी क्या है, गलत हो जाएगा। तो हमारा जो ए क्वेश्चन है यहां पे आपका जाएगा आंसर नो इंप्रूवमेंट। यहां पे सेंटेंस जो लिखा है बिल्कुल सही है, इस सेंटेंस में हमें करेक्शन की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, राइट। तो यहां पे क्या हो जाएगा, डी, सेंटेंस में कोई दिक्कत नहीं है, जो लिखा है बिल्कुल सही है। ओके, आइए मूव करते हैं अपने आज के दूसरे प्रश्न पे। क्लियर, क्या लिखा हुआ है? Disputes are mainly maintained by those who are nothing else to do, right. अब देखिए, डिस्प्यूट्स आर मेनली मेंटेन्ड, झगड़ा उन्हीं के द्वारा किया जाता है जिनके पास करने के लिए कोई काम नहीं होता। सेंटेंस का जो जिस्ट है, जो टोन है, वो भी समझना बहुत जरूरी हो जाता है। सेंटेंस कह क्या रहा है, disputes are mainly maintained by those who are nothing else to do. अब देखिए हु आर नथिंग, ओके, समझिए पहले। अगर मैं कहूं कि मेरे पास कुछ नहीं है तो हम क्या कहेंगे, आई हैव नथिंग ना, I have nothing to do. एक सेंटेंस है, एक सेंटेंस में लिख रहा हूं I am nothing to do, I am nothing to do, okay. और मुझे एक कहना कि मेरे पास करने के लिए कुछ नहीं है, तो क्या बोलोगे? I have nothing to do, आपका ए सही होगा ना, ए सही हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, ए गलत हो जाएगा, राइट। तो ऐसे यहां देखिए सेंटेंस का जो मतलब है, disputes are mainly maintained by those who have होगा ना, who have nothing else to do, जिनके पास झगड़ा करने के अलावा कोई काम नहीं होता। तो यहाँ पे have nothing का यूज करेंगे आप, यहाँ पे आर नथिंग तो गलत हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, simply have nothing else to do, आपका ए फॉर अमेरिका सही हो जाएगा, आपका ऑप्शन नंबर ए सही है और बाकी सब क्या हो जाएंगे, गलत हो जाएंगे। तो यहाँ पर ए सही है। I hope जितनी भी चीजें आपसे डिस्कस की जा रही हैं सब कुछ आपको समझ में जरूर आ रहा होगा, ठीक है। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। हाँ, क्या लिखा हुआ है, if I would, uh, if I, I would have been in your place I would not have accepted his suggestion. आपको समझाया गया था, अभी हाल में ही हम कंडीशनल्स पढ़ाए हैं, राइट। देखिए हमने कहा ना जो वर्ब एक ऐसा चैप्टर होता है कि वर्ब अगर आपने सही से पढ़ा है तो वर्ब से आपके कई सारे चैप्टर्स क्लियर हो जाते हैं। वर्ब आपने पढ़ा है तो टेंस आपका क्लियर हो जाएगा, आपने वर्ब पढ़ा है तो आपका एक्टिव वॉइस क्लियर हो जाएगी, अगर आपने वर्ब पढ़ा है तो आपका नरेशन क्लियर हो जाएगा। मतलब वर्ब आपने पढ़ा है तो इंग्लिश का जो ग्रामर होता है ऑलमोस्ट सारे पार्ट कवर हो जाते हैं, चाहे क्वेश्चन टैग की बात करिए, चाहे कंडीशनल्स की बात करिए, चाहे टेंस की बात करिए, चाहे एक्टिव की बात करिए, चाहे नरेशन की बात करिए, सारे ऑलमोस्ट कवर हो जाते हैं अगर आपने वर्ब को अच्छे से पढ़ा है तो। कहीं ना कहीं ए वर्ब से भले इसमें कंडीशनल्स भी आ जाएगा। अब देखिए हमने पढ़ाया था कि अगर थर्ड कंडीशनल्स की बात की जाए, ओके, अगर, अगर थर्ड कंडीशनल्स की बात की जाए तो वहां पे क्या होता है, वहां पे जो आपका इफ वाला क्लॉज होता है उसे लिखा जाता है पास्ट परफेक्ट टेंस में, और जो मेन क्लॉज होता है उसे लिखा जाता है वुड have के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज किया जाता है। अब यहां पे देख लीजिए, यहां पे वुड have के साथ थर्ड फॉर्म का यूज किया गया है, यहां पे क्या है, हाँ यहां पे देखिए, यहां पे वुड have के साथ, वुड have के साथ थर्ड फॉर्म का यूज किया गया है। देखिए इसे, यहां पे वुड है और यहां पे क्या है, यहां पे have accepted है, तो यहां पे वुड have के साथ थर्ड फॉर्म का यूज किया गया है। इसका मतलब क्या है, ए थर्ड कंडीशन की बात कर रहा है या क्लोज कंडीशन की बात कर रहा है। तो क्लोज कंडीशन में आपको समझाया गया था कि हम पास्ट परफेक्ट का यूज करते हैं, और यहां पे देखिए यहां पे वुड have का यूज कर दिया गया है, तो गलती क्या हो जाएगी, आप पास्ट परफेक्ट में जाएंगे तो क्या हो जाएगा, यहां पर, यहां पे हो जाएगा, ओके, यहां पे हो जाएगा आपका सी, सी पार्ट हमारा सही हो जाएगा। If I had been in your place, यदि मैं तुम्हारी जगह होता तो मैं उसके प्रस्ताव को, उसके सुझाव को एक्सेप्ट ना करता। If I had been in your place I would not have, I, uh, if I had been in your place I would not have accepted his suggestion. ये आपका, आपका आंसर हो जाएगा। तो कितना क्लियर है, ओके। आइए अब चलते हैं फोर नंबर पे।
सबसे पहले आराम से आप पढ़िए जो क्वेश्चन लिखा गया है, क्वेश्चन के सेंस को, क्वेश्चन के जिस्ट को आप समझने का प्रयास करिए, आपको कहीं ना कहीं आंसर अपने आप समझ में आ जाएगा। क्या लिखा है? The minister said that he is proud of the, uh, the people of his constituency. Okay, देखो कॉमन सेंस है, अगर यहाँ पे पास्ट टेंस का यूज किया गया है, अगर आपने छ-, हल्का सा भी नरेशन पढ़ा होगा तो आपको समझाया जाता है कि अगर आपका रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में है तो आने वाले जितनी भी होती हैं क्लॉजेस वो किसमें हो जाती हैं, वो पास्ट में ही हो जाती हैं। अब यहाँ देखिए, यहाँ पे सेड का यूज किया गया है, तो जब यहाँ पे सेड का यूज किया गया है तो इसका मतलब जितनी भी क्लॉजेस आएँगी बाद में वो भी क्या होंगी, पास्ट में ही होंगी। तो यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ पे इसका कोई मतलब नहीं है, तो यहाँ क्या हो जाएगा, अब यहाँ पे इज का कोई म-, तो यहाँ हो जाएगा ही वॉज, आपका भी सही है। The minister said that he was proud of the people of his constituency हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इज के स्थान पे वाज होगा because यहाँ पे सेड क्या है, पास्ट टेंस में है। बातें समझ में आ रही हैं, ओके, इतना क्लियर हो गया है। अब आगे चलते हैं नेक्स्ट पे। If you have paid only 20 rupees for this purse, it has really cheap. Simple सा है, ओके, आसान है भाई। अगर देखा जाए तो टू द पॉइंट एक नजर में देखकर आप क्वेश्चन को सही बता सकते हैं। यहाँ पे हैज के स्थान पे क्या हो जाएगा, इज हो जाएगा भाई। यहाँ पे क्या करिए, यहाँ क्या है, यहाँ हैज के स्थान पे क्या आ जाएगा, इज आ जाएगा ना। यहाँ क्या है, कहीं है, वेरी गुड, बी पार्ट हमारा सही हो जाएगा। कुछ क्वेश्चंस है तो, अ, कुछ क्वेश्चंस तो बहुत ही वास्तव में बहुत आसान होते हैं, आप एक बार में देखकर उसका आंसर निकाल सकते हैं। लेकिन बार-बार कह रहा हूँ, आसान क्वेश्चन आप तभी, मतलब इंग्लिश में चीजें तभी आपको समझ में आएँगी जब आपके बेसिक सही होंगे, ठीक है। तो बेसिक्स हमने नाउन पढ़ाया है, प्रोनाउन पढ़ाया है, एडजेक्टिव पढ़ाया है, एडवर्ब पढ़ाया है, वर्ब पढ़ाया है। अगर इन सब चीजों को आपने नहीं देखा तो हमारी वीडियोज आप देख डालिए, आपको वास्तव में कॉन्फिडेंस फील होगा इंग्लिश में, ठीक है। तो यहाँ क्या हो जाएगा आपका, हो जाएगा it is really cheap. If you have paid only 20 rupees for this purse, it is really cheap. A आपका आंसर हो जाएगा, तो बी पार्ट आपका आंसर होगा। क्लियर है इतना? अब आइए हम चलते हैं नेक्स्ट पे। He is too adamant. एक वर्ड है एडामेंट, इसका मतलब क्या होता है? एडामेंट का मतलब होता है ऑब्स्टिनेट या स्टबर्न। स्टबर्न होता है, ऑब्स्टिनेट होता है, राइट, ऑब्ड्यूरेट होता है।
ऑब्ड्यूरेट हो गया, ऑब्स्टिनेट हो गया, स्टबर्न हो गया, एडामेंट हो गया। हिंदी में बोलते हैं जिद्दी। क्या होता है? जिद्दी, जो ठान लिया सो ठान लिया। तो he is too adamant to be effectively in his work. He is too adamant to be effectively in his work. Simple सा है, गलत हो जाएगा, यहाँ पे इफेक्टिव होगा भाई, यहाँ पे इफेक्टिव होगा, यहाँ पे हमारा बी पार्ट सही हो जाएगा। भाई हम क्या कहते हैं, he is too slow, okay. जैसे अगर अब यहाँ पे इफेक्टिवली गलत क्यों हो गया, इफेक्टिव सही क्यों हो गया, आइए समझ लेते हैं। सुन गए हैं, he is too, he is too talkative, he is too talkative to be silent in the class, he is too talkative to be silent in the class. A है, एक सेंटेंस और है, अगर मैं कहूँ he is too talkative, he is too talkative to be silently in the class. देखिए, he is too talkative to be silent in the class, he is too talkative to be silently in the class. अब यहां पे देखिए, यहां आप समझिए पहले, यहां पे सिंपली हो जाएगा आपका ए सही हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, ए आपका गलत हो जाएगा ना। और हमेशा याद रखिए, अगर वहां पे बी आया है, ओके, अगर वर्ब बी आया है तो बी के बाद एडजेक्टिव का यूज किया जाता है, एडवर्ब का यूज नहीं किया जाता, इसलिए आपका पहला सही हो जाएगा, दूसरा क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। अपने क्वेश्चन पे आ जाइए, यहां पे बी आया है कि नहीं आया है? यहां जब बी आया है तो इसके बाद क्या आएगा, इसके बाद एडजेक्टिव आएगा, इसके बाद एडवर्ब नहीं आता। ओके, तो यहाँ पे एडवर्ब दिया है, एक गलत हो जाएगा, यहाँ पे एडजेक्टिव दिया है, सही हो जाएगा, तो आपका बी फॉर बॉम्बे आपका सही आंसर हो जाएगा। बातें समझ में आ रही हैं? अब सिक्स हो गया है, अब सेवन पे चलते हैं। चलिए, क्या लिखा हुआ है, he stayed back so that it can look as if it he were he was unaware of the entire okay incident. Simple सा है। अब देखिए यहां पर अगर मैं आपसे कहूं he talks to me as if he is my master, वो मुझसे ऐसे बात करता है मानो मेरा क्या हो, मालिक हो। अगर मैं एक सेंटेंस यहां पे लिख रहा हूं, He talks to me as if he were my master. He talks to me as if he were my master. या मैं एक सेंटेंस और लिख रहा हूँ, he talks to me as if he is my master. आइए, हमारे पास दो सेंटेंस है। He talks to me as if he were my master, he talks to me as if he is my master. अब देखिए, जहाँ पे अनरियल चीजें हों और मुझसे ऐसे बात करता है कि मानो मेरा मालिक हो, आप ऐसे मान रहे हो, लेकिन रियलिटी कुछ और है ना, वो आपका मालिक नहीं है, वो ऐसे चलता है मानो कहीं का राजकुमार हो। He walks as if he were a, he were a prince. तो यहाँ क्या हो जाएगा, जब कोई चीजें मानी जाती हैं, कोई चीजें रियलिटी में एग्जिस्ट ना करती हो, उन्हें आप केवल मानते हो, तो वहाँ पे हमेशा पास्ट टेंस की, अ, पास्ट टेंस का यूज किया जाता है और आपका सब्जेक्ट चाहे सिंगुलर हो चाहे प्लूरल हो, वर्ब आती है प्लूरल। कंडीशनल्स में ये सब बातें आपको बताई गई हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपका सेंटेंस सही हो जाएगा और क्या हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा। अपने इस पे आ जाते हैं, तो यहाँ क्या है, हम्म, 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 हालाँकि यहाँ पे वर होगा पहले, ठीक है, यहाँ पे गलती है, यहाँ पे हो जाएगा वर। बाकी यहाँ पे देख लेते हैं, ही स्टेट बैक सो that, और हाँ आपको समझाया जब कंजंक्शन जब वर पढ़ा रहे थे, जब हम में पढ़ाए थे, तो वहाँ पे आपको समझाया गया था कि जहाँ पे सो that आए, सो that एक पर्पस को बताता है, तो जहाँ पे सो that आए वहाँ पे मे या माइट का यूज किया करिए। तो यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ए ऑप्शन सही होगा, लेकिन यहाँ पे कर दीजिए आप माइट। ओके, आपका ए ऑप्शन सही होगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा माइट। अब माइट क्यों हो जाएगा, मे में क्या गलती है, because यहाँ पे क्या है, आपका मेन क्लॉज पास्ट में है। ओके, ये समझाया गया जब मेन क्लॉज पास्ट में होता है, अगर मेन क्लॉज हमारा पास्ट में है तो आप मे के स्थान पे माइट का यूज करिए, अगर प्रेजेंट में है तो आप मे का यूज करिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो बस हमारे ऑप्शन में दिक्कत थी, यहाँ ए में मे के स्थान पे माइट का यूज होना चाहिए, बाकी सेंटेंस में कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ वर हो जाएगा। अब दोनों ऐसा क्यों होता है, लॉजिक सहित आपको समझाया गया है, राइट। तो यहाँ पे वर क्यों हो जाएगा ये भी समझाया गया है, और यहाँ पे माइट क्यों हो जाएगा ये भी आपको समझा दिया गया है। तो सेवन I hope अच्छा क्वेश्चन था, आपको समझ में आया होगा। आइए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर एट पे। The poor bullock did not move since the cart was overloaded with heavy goods.
अब देखिए, बहुत अगर दिमाग लगाएँगे ना तो टू द पॉइंट आंसर निकालेंगे, हल्का सा दिमाग लगाएँगे आपको आंसर अपने आप निकल के आ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए एक वाज किसमें है, वाज आपका पास्ट में है। जब वाज आपका पास्ट में है तो यहाँ क्या हो जाएगा, अब यहाँ पे यूज करना है मॉडल्स का। ओके, जैसा कि जो कार्ट, कार्ट का मतलब होता है बैलगाड़ी, बैलगाड़ी बहुत ही ज्यादा ओवरलोडेड थी तो जो पुअर बेचारा बैल था वो नहीं चल पा रहा था ना, तो यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ पे आप अनेबिलिटी शो करेंगे तो अनेबिलिटी शो करने के लिए कुड नॉट का यूज किया जाता है, तो सी हमारा सही हो जाएगा। The poor bullock, the poor bullock could not move since the cart was overloaded with heavy goods. आपका ए आंसर हो जाएगा, तो यहाँ पे could not का यूज करिए। जैसे I could not teach you yesterday since, हम कहें since I was suffering, since I was suffering from fever, I could not, I could not teach you today. लिखा है ना, since I was suffering from fever I could not teach you today. जैसा कि मैं बुखार से तड़प रहा था मैं आज आपको नहीं पढ़ा सका, तो यहाँ पे could not का यूज दिया गया, किया गया है ना। जब यहाँ पे could not सही हो जाएगा तो यहाँ पे did not के स्थान पे आपको यूज करना होगा किसका, could not का। आई होप क्वेश्चन नंबर 8 आपको समझ में आया होगा। अब मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 9 पे। आई विश सिंपल सा है, आई विश, भाई एक एक्शन देखो, हम कहें काश मैं राजा होता, तो क्या बोलते हो, I wish I were a king, I wish I were a king. काश मैं डीएम होता, I wish I were a DM. तो यहाँ क्या करोगे आप, वर का यूज करेंगे ना, बिकॉज ये क्या है, ए अनरियल चीजें हैं। तो यहाँ क्या हो जाएगा, बी फॉर बॉम्बे आपका सही हो जाएगा। ज्यादा हम इस पे समय नहीं लेंगे, ठीक है। ऐसा क्यों होता है समझा दिया गया है। अब क्वेश्चन नंबर 10 पे आ जाइए सिंपली। ओके, अब यहाँ क्या हो जाएगा, अब यहाँ पे हम, यहाँ पे ज्यादा हमें दिमाग नहीं लगाना है, यहाँ पे हमारा सही हो जाएगा कुड, ये हमारा सही हो जाएगा। आपको समझाया गया था जब पोलाइट, पोलाइटनेस शो करने के लिए आप कुड का यूज करते हो या वुड का यूज करते हो। जैसे बाय द वे आपको कॉल करना है, आपके मोबाइल में बैलेंस खत्म हो गया, क्या करोगे, would you please give me your mobile to make a call. क्या बोलेंगे, would you please, आप यहाँ पे वुड या कुड किसी का भी यूज कर सकते हो। वुड या could you please give me your mobile to make a call. Would या could you please give me your mobile to make a call. बातें समझ में आई? ओके, तो यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ पे आप चाहे वुड का यूज करिए चाहे कुड का यूज करिए, यहाँ पे कैन और विल गलत हो जाएगा और शैल तो गलत होगा ही। तो यहाँ क्या हो जाएगा, अब आपका ए फॉर अमेरिका सही हो जाएगा। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ। रोड्स आर वेट, सड़कें गीली हैं, कल रात में जरूर बारिश हुई होगी। ओके, आइए देख लेते हैं, सड़कें गीली हैं, कल रात में जरूर बारिश हुई होगी। यहाँ पे कोई एरर नहीं है भाई, नो एरर है। यहाँ पे सेंटेंस क्या है, यहाँ पे सेंटेंस नो एरर है भाई। चलो क्या कह रहा है, roads are wet, it must have rained last night. देखो यहाँ पे क्यों है नो एरर, यहाँ पे और किसी पार्ट में गलती क्यों नहीं हो सकती, इस पार्ट में गलत क्यों नहीं है, आइए समझाते हैं। अगर मैं कहूँ ही, he is winner of the game, he is winner of the game, वो क्या है, इस गेम का विनर है, उसने जरूर इसके लिए कठिन परिश्रम किया होगा। हम कहेंगे ना, हम क्या कहेंगे, he must have, he must have worked hard for that. क्या लिखा हुआ है, he is the winner of the game. वो क्या है, वो गेम का विनर है भाई। वो कौन है, वो गेम का विनर है। He is the winner of the game, he must have worked hard for that. अब जब क्या है, आप एजम्पशन, आप उन एक्शंस के बारे में सोचते हो जो पास्ट में हो चुकी होती हैं, तो वहाँ के, वहाँ पे आप मस्ट हैव के साथ थर्ड फॉर्म ही तो लगाओगे। तो यहाँ क्या है, जैसे यहाँ पे मस्ट के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आई है, वैसे यहाँ भी क्या हो जाएगा, आपका सेंटेंस में कोई एरर नहीं है, आपका डी सही हो जाएगा। चलिए, he should not have ignored his friends. Simple सा है, आपको समझाया गया था ना, क्या होता है यहाँ पे हैड कैसे क्या करिए, हैव लगाइए। ये सब चीजें आपको अच्छे से पढ़ाया गया है, तो आपका क्या हो जाएगा, ए फॉर अमेरिका सही हो जाएगा। ओके, आइए चलते हैं 13 पे।
हमेशा याद रखिए किसी भी मॉडल्स के साथ आपको हैव, I mean verb की फर्स्ट फॉर्म लगानी है। हम नहीं कह सकते he should went, आपको he should go बोलना होगा। हम नहीं कह सकते he should have, he should gone, आपको he should have gone बोलना होगा। तो आप मॉडल्स के साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाइए, उसके बाद आप आगे कुछ काम करिए, ठीक है। आइए क्या लिखा हुआ है, he said firmly that he would rather starve. Simple सा है। <laughs> रादर क्या आता है, रादर के बाद then आता है भाई। ओके, क्या आता है, अगर मैं कहूँ कि मैं मरना पसंद करूँगा लेकिन भीख मांगना नहीं, मैं मरना पसंद करूँगा लेकिन भीख मांगना नहीं, तो क्या हो जाएगा, I would rather, I, I would rather, I would rather die than beg, I would rather die than beg, मैं मरना पसंद करूँगा लेकिन भीख मांगना नहीं। <coughs> इतना क्लियर है? तो यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ पे चलिए, तो यहाँ पे कहाँ है then, then यहाँ पे है, राइट। तो सी फॉर चाइना आपका सही हो जाएगा, राइट। इसका मतलब क्या है, उसने ओके बड़े मजबूती से कहा कि वो म-, क्या है, वो भूखों मरना पसंद करेगा लेकिन भीख मांगना नहीं। यहाँ क्या है, यहाँ पे सी फॉर चाइना आपका सही हो जाएगा। चलिए अब यहाँ पे क्या है, do you know to prepare the balance sheet. आराम से भाई, आराम, इतना आसान सेंटेंस है। हम कहें कि do you know, do you know to read and write, या do you know how to read and write. तो यहाँ क्या हो जाएगा, आप डैम श्योर है, आप यही बोलेंगे do you know how to read and write, आपका ए सही होगा और क्या होगा, ए गलत हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए do you know how to prepare हो जाएगा ना, do you know how to prepare, simple सा है, आपका सी फॉर चाइना सही हो जाएगा। Do you know how to prepare the balance sheet. <coughs> चलिए नेक्स्ट पे आइए।
Find out the error in each of the following sentences if any. If there is no error, your answer should be no error. पहले पार्ट में ही आपको दिक्कत समझ में आ रही है। आलोक हैज स्पेंड, अब बताओ हैज के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है ना, यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ पे अब पूरा पढ़ लेते हैं। Alok has spend 6 years in Calcutta but still he does not know many parts of the city. Okay, Alok ने 6 साल कलकत्ता में बिताए हैं, लेकिन अभी भी अधिक बहुत सारे शहर ऐसे हैं, कलकत्ता के बहुत सारे पार्ट्स ऐसे हैं जिसके बारे में आलोक नहीं जानता। तो डैम श्योर है, बहुत आसान सवाल है। यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे स्पेंड के स्थान पे आएगा स्पेंट, क्योंकि इनके हैज हैव के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, स्पेंड का थर्ड फॉर्म स्पेंट होता है, स्पेंड नहीं होता। तो ए पार्ट में दिक्कत है, I think इसमें ज्यादा हमें और डीप में जाने की आवश्यकता नहीं है। सेंटेंस आप में क्या एरर है आपको साफ-साफ नजर आ रहा होगा, ठीक है। यहाँ पे स्पेंड के स्थान पे क्या हो जाएगा, स्पेंट हो जाएगा। चलिए 16 पे क्या क्या है, फाइंड आउट द एरर, अपने डायरेक्शन को पढ़ते हैं। Find out the error in each of the following sentences if any, if there is no error your answer should be no error. Okay, आइए 16 पे आइए क्या आते हैं। हार्डली हैड ही, अब डैम श्योर है, यहाँ पे इतना आसान सवाल है, अब यहाँ भी क्या है, यहाँ भी हैड आया है, तो ये यहाँ भी हैड आया है तो इनके साथ क्या होगा, वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, यहाँ क्या हो जाएगा, थ्रोन। यहाँ क्या आ जाएगा, थ्रोन आ जाएगा। तो बी पार्ट में दिक्कत है, किसमें है, बी पार्ट में दिक्कत है। तो hardly had it thrown the ball when it fell on the ground. इतना क्लियर है? ओके, तो 16 में क्या गलती है, 16 में आपका बी में दिक्कत है, थ्रो के स्थान पे क्या होगा, आपका थ्रोन हो जाएगा। आइए 17 पे आते हैं। सिंपल सा है, यहाँ पे क्या हो जाएगा, इतने आसान सवाल है, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे सिंपली आप क्या कर दो, डिड स्पोक हटाओ, यहाँ पे क्या कर दो, स्पोक कर दो, या आप चाहो तो डिड स्पीक कर सकते हो। अगर आपने डिड को लगा ही दिया है तो आप चाहो तो स्पीक कर दो या स्पोक कर दो, लेकिन डिड स्पोक गलत हो जाएगा भाई, एक ही सेंटेंस में दो पास्ट के वर्ब पॉसिबल नहीं है। ओके, जैसे अगर मैं कहूँ आई वेंट देयर, जैसे मैं कहूँ आई वेंट देयर, सही है, या अगर मैं कहूँ आई डिड गो देयर, ये भी सही है। दोनों में अंतर क्या है देख लीजिए। आई वेंट देयर का मतलब क्या है, मैं वहाँ पे गया था, और आई डिड गो का मतलब क्या है, मैं वहाँ पे गया तो था। तो सेंटेंस दोनों है, स्ट्रेस डालने के लिए हम इस फॉर्म का यूज करते हैं। तो लेकिन क्या है, अब यहाँ पे दोनों बैलेंस में नहीं है, आप डिड लगाए हो लेकिन स्पोक लगा दिए हो, अगर स्पीक होता तो भी सही होता। तो क्या, तो चाहे आप डिड स्पीक करके सही कर लो और चाहे आप स्पोक लगा दो, दोनों सिनेरियो में सेंटेंस हमारा सही होगा, लेकिन डिड स्पोक गलत हो जाएगा। तो गलती किसमें है, ए पार्ट में है।
आई होप चीजें आपको समझ में आ रही होंगी। आइए अब चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Find out the error in each of the following sentences, if any. If there is no error, your answer should be no error. All the parties whose, uh, whose presidents were asked to resign were involved. Simple सा है, यहाँ पे पैसिव वॉइस में है, तो पैसिव वॉइस में क्या होता है, पैसिव वॉइस में वर वाज वर के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज किया जाता है ना, तो यहाँ पे इन्वॉल्व के स्थान पे क्या हो जाएगा, इन्वॉल्व हो जाएगा, राइट। तो गलती किस पार्ट में है, गलती है आपके सी पार्ट में। सेंटेंस क्या हो जाएगा, all the parties whose presidents were asked to resign were involved in anti national activities. बातें समझ में आ रही हैं? तो यहाँ पे वर इन्वॉल्व के स्थान पे आपको लिखना होगा वर इन्वॉल्व। ओके, इतना क्लियर है? कम ऑन, अब हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो क्वेश्चन नंबर 19। <coughs> यहाँ पे आई सब्जेक्ट मिसिंग है, यहाँ पे कुछ लगा दो, ठीक है। क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, कोई सब्जेक्ट आप लगा दीजिए, यहाँ पे आई लगा दीजिए। I can hear the conversation inside but nobody is coming to open हो जाएगा भाई, सिंपल सा है। अगर मैं कहूँ कि ओके आई एम कमिंग, यहाँ क्या हो, देखो I am coming to open the gate, to open the gate, या मैं कहूँ I am coming to opening the gate. अब डैम श्योर है आपका एक गलत हो जाएगा और ये सही हो जाएगा ना। I am coming to open the gate होगा भाई। तो यहाँ पे देखिए टू ओपनिंग के स्थान पे क्या लगाइए, सिंपली टू ओपन लगा दीजिए। तो सेंटेंस हो जाएगा I can hear the conversation inside but nobody is coming to open the door. मैं ओके, जो बातचीत अंदर हो रही है मैं उसे सुन रहा हूँ, लेकिन कोई भी गेट खोलने के लिए वापस कोई भी गेट खोलने के लिए नहीं आ रहा है। तो टू ओपनिंग के स्थान पे आपको करना होगा टू ओपन। क्लियर है? तो 19 में क्या गलत है, आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। अब हम मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 20 की तरफ।
क्या लिखा हुआ है? You should never carry tales are, okay, simple सा है आर. अगर आर के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है तो आर के बाद भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होनी चाहिए। हमारे पास जितने भी क्या होते हैं, जितने भी कंपाउंड, ओके, जितने भी कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस होते हैं, चाहे एंड की बात करें, चाहे आर की बात करें, चाहे इधर की बात करें, चाहे नीदर की बात करें, ये बैलेंस करने काम करते हैं। इनका पहले, इनके पहले जो चीजें जिस पार्ट ऑफ स्पीच में आई रहेंगी उनके बाद वही चीजें उसी पार्ट ऑफ स्पीच में आनी चाहिए। अगर एंड के पहले नाउन आया है तो एंड के बाद भी नाउन आएगा। अगर एंड के पहले वर्ब की बेस फॉर्म आई है तो एंड के बाद भी वर्ब की बेस फॉर्म आएगी। अगर आर के पहले वर्ब की सेकंड फॉर्म तो आर के बाद भी वर्ब की सेकंड फॉर्म आएगा। अब यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे और आएगा नहीं आया, और के बाद क्या आया है, और के बाद वर्ब की बेस फॉर्म आई है तो और के बाद भी क्या आएगा, वर्ब की बेस फॉर्म आएगी। तो टोल्ड के स्थान पे क्या करेंगे आप, टोल्ड के स्थान पे आप यूज करेंगे किसका, टेल का। तो you should never carry tales or tell ill of others, right. Simply आप ये कहेंगे टोल्ड के स्थान पे आपको, आपको यूज करना होगा किसका, टोल्ड के स्थान पे आपको यूज करना होगा टेल का। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 21, क्वेश्चन नंबर 21। अब यहाँ पे देखिए आपको समझाया गया है कि जहाँ पे डिड आ जाता है, ओके, कॉमन सेंस वाला बात है, जहाँ पर भी आप डिड लगाते हो, डिड के बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है ना। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, no sooner did he get up. Error को ऐसे ही फाइंड आउट किया जाता है। बच्चा हमने अक्सर देखा है, बच्चा सेंटेंस की लेंथ को देखकर घबरा जाता है, अरे इतने बड़े बड़े सेंटेंसेस, गलतियाँ बड़ी बारीक ही होती हैं, गलतियाँ बड़ी छोटी सी होती हैं। आप सेंटेंस को कूल माइंड से पढ़िए, गलती आप टू द पॉइंट पकड़ लेंगे, एक ग्लांस में गलती आप पकड़ लेंगे। बस एक कूल माइंड से सेंटेंस को पढ़िए, दैट्स इट। यहाँ क्या लिखा हुआ है, no sooner did he get up हो जाएगा ना, बिकॉज यहाँ पे डिड आ गया है और डिड के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, तो यहाँ क्या आ जाएगा, गेट, मतलब गॉट क्या होता है, सेकंड फॉर्म होती है, आपको फर्स्ट फॉर्म यूज करना होगा, तो गॉट अप के स्थान पे क्या हो जाएगा, गेट अप हो जाएगा। बातें क्लियर है? तो सेंटेंस आइए पढ़ लेते हैं। No sooner did he get up from bed than, okay, यहाँ then he was sent to the dairy, he was sent to the dairy. Okay, simple सा आसान सवाल है। अब बिना टाइम वेस्ट किए हुए आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 22 पे। यू ऑट नॉट टू, अब यहाँ पे क्या है, सिंपल सा है, सॉरी, देखिए अब इसका कॉन्सेप्ट क्या है, हम गए हैं यू आपको वहाँ जाना चाहिए, you ought to go there, आपको वहाँ पे जाना चाहिए, you ought to go there, या हम कह सकते हैं you ought to have gone there. चाहे ये भी सही है, ये भी सही है, अंतर कितना है? Ought, you ought to go there का मतलब क्या है? आपको वहाँ पे जाना चाहिए। अगर मैं ये कह रहा हूँ कि you ought to have gone there, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि आपको वहाँ पे जाना चाहिए था। ओके, सेंटेंस दोनों है, सेंटेंस दोनों सही है। तो यहाँ पे देखिए you ought not to हो जाएगा ना। अब एक काम करो, टू यहाँ लगा दो, तो बी पार्ट में दिक्कत है, बी पार्ट में दिक्कत है। You ought not to have gone there but you did, आपको वहाँ पे नहीं जाना चाहिए था लेकिन आप वहाँ पे गए। इतना क्लियर है? तो बी पार्ट में दिक्कत है। क्या दिक्कत है आपको एग्जाम्पल से समझा दिया गया। ठीक, आइए अब चलते हैं आगे। According to the radio it can rain this evening. Okay, radio के हिसाब से आज शाम में बारिश हो सकती है, ऐसी संभावना है। संभावना के लिए मे का यूज किया जाता है, संभावना के लिए कैन का यूज नहीं किया जाता। ओके, तो यहाँ क्या है, यहाँ कैन को हटाइए, क्या लगाइए, मे लगाइए। According to the radio it may rain this evening. Radio के हिसाब से, समाचार के हिसाब से आज रात में या आज शाम में बारिश होनी चाहिए। चलिए तो आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 24 पे। अभी कल ही पढ़ाए थे, एक थर्ड कंडीशन की बात है, क्लोज्ड ओके सेंटेंस की बात है। अगर यहाँ पे हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आया है या इफ वाले क्लॉज में पास्ट परफेक्ट टेंस आया है तो वहाँ पे वुड हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। यहाँ पे वुड के स्थान पे क्या लगा दिया गया है, यहाँ लगा दिया है विल, इसलिए गलती हो जाएगी हमारी यहीं पे। यहाँ क्या हो जाएगा, विल के स्थान पे यूज करिए किसका, वुड का। आइए पूरे सेंटेंस को पढ़ लेते हैं। सेंटेंस क्या होगा, if I had known this yesterday I would have helped him. अगर मुझे कल इसके बारे में पता चलता तो मैं उसकी सहायता जरूर करता भाई, लेकिन पता ही नहीं चला हमें। तो 24 में क्या दिक्कत है आपको समझ में आ गया, विल के स्थान पे यूज करिए वुड का। अब आइए चलते हैं आगे। Simply had he worked hard, कल भी बताए थे समटाइम्स क्या होता है, हेल्पिंग वर्ब को सेंटेंस से पहले रख दिया जाता है। ये सारी बातें कल आपको बताई गई थी। समटाइम्स क्या होता है, जो हेल्पिंग वर्ब होता है, हेल्पिंग वर्ब को के सेंटेंस के बिगिनिंग में रख दिया जाता है और उसे कहा जाता है इन्वर्टेड फॉर्म। सेंटेंस तो गलत नहीं होता, वो बिल्कुल सही होता है। ओके, अब यहाँ पे बाय the way यहाँ पे इन्वर्टेड फॉर्म तो है लेकिन वो पास्ट परफेक्ट फॉर्म में है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, वुड हैव के साथ थर्ड फॉर्म आएगा। तो यहाँ क्या है, यहाँ वुड तो है लेकिन हैव और वर्ब की थर्ड फॉर्म नहीं है। यहाँ क्या कर दो, पास हटाओ, लिख दो हैव पास्ट।
have passed. आइए सेंटेंस पढ़ लेते हैं। Had he worked hard he would have passed the examination in first class. Okay, अगर उसने कठिन परिश्रम किया होता तो फर्स्ट, पहली क्लास में वो एग्जाम पास कर गया होता। ओके, तो I hope जो चीजें आपको पढ़ाई गई हैं आपको जरूर समझ में आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा और वीडियो पूरी देखा करिए, राइट। ओके, और हाँ, बेल आइकन दबाना मत भूलिए ताकि वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे, राइट। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल कुछ बेहतरीन कॉन्सेप्ट के साथ। I hope एक क्लास आपको जरूर अच्छी लगी होगी और हाँ, कुछ अगर समझ में नहीं आया हो तो आप मुझे कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है। ओके, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल। Till then bye, take care.